बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक Lab Activity को जिसमें कि हमें एक प्रोग्राम दिया गया है और सवाल ये कह रहा है कि write a program that reads basic pay of an employee and calculates and prints his net pay as given below. तो आगे Net Pay के लिए कोई फार्मूला दिया गया है और फिर बताया गया है कि Basic Pay और House Rent के दरमियान में एक टेबल है जिसमें कह रहा है कि Basic Pay की कोई वैल्यूज़ हैं और उसकी बेसिस पे वो कह रहा है कि House Rent कितना होगा। तो हम इस सवाल को थोड़े से गौर से एक दफ़ा दोबारा से पढ़ते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं कि एक ये चीज़ कि वो पूछ क्या कह रहा है और हमारे सोल्यूशन में क्या क्या होना चाहिए, और दूसरी ये चीज़ कि कौन कौन से वो हिंट्स हमें अवेलेबल हैं जो कि हमारी सोल्यूशन में हमें हेल्प कर सकते हैं। तो चलें देख लेते हैं। तो सबसे पहले कहा गया है कि राइट अ प्रोग्राम, तो एक प्रोग्राम हमने लिखना है that reads basic pay of an employee. तो रीड्स से हमें ये पता चलता है कि इधर ना कोई scanf की स्टेटमेंट हम यूज़ करेंगे और scanf की स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए हम जो है ना वो Basic Pay को ना रीड कर रहे होंगे और वो उसके लिए हम ना कोई कोई ना कोई वेरिएबल बना लेंगे जिस वेरिएबल के अंदर जो है ना हम इसकी वैल्यू को स्टोर करवा लेंगे। तो हमें एक ही चीज़ पता चल गई कि हमने यूज़र से कोई चीज़ इनपुट लेनी है और इनपुट जो चीज़ हमने लेनी है वो क्या है, वो Basic Pay है Employee की। तो पहला काम हमने ये कर लिया और सेकंड फिर हमने क्या करना है, वो पूछ रहा है कि कह रहा है कि भाई and calculates and prints his net pay as given below. तो वो कहता है कि भाई सबसे पहले चीज़ वो ये करे कि कैलकुलेट करे उसकी Net Pay को। कैलकुलेट कैसे करना है, डिपेंडिंग अपॉन दिस फार्मूला। तो इस फार्मूला को यूज़ करते हुए हमने कैलकुलेट करना होगा और प्रिंट करना है उसकी Net Pay को उसके बाद। तो प्रिंट करने के लिए हमें पता चल गया कि भाई printf की भी कोई स्टेटमेंट यूज़ करनी है इसकी, जिसको कि यूज़ करते हुए हम उसकी Net Pay लास्ट पे प्रिंट करेंगे। अब हमने ये सिर्फ कैलकुलेट वाला पार्ट रह गया कि कैलकुलेट करना किस तरीके से है। तो हम इसके ऊपर आ जाते हैं कि भाई Net Pay कैलकुलेट कैसे हो रही है। तो सबसे पहली चीज़ तो Net Pay में आ रही है कि Basic Pay। अब Basic Pay तो ये थी कि जो कि यूज़र इनपुट दे रहा था हमें, ठीक है, तो वो तो हमें पता लग गई क्या है। उसमें सम करना है हमने House Rent को। अब House Rent हमें नहीं पता कि क्या है, लेकिन उसके लिए उसने नीचे एक टेबल दिया हुआ है जिसके में अंदर ये हमें बता रहा है कि भाई Basic Pay की जो वैल्यू है ना उसकी बेसिस पे House Rent आप खुद निकाल लें। वो ऐसे कि भाई अगर Basic Pay लेस देन 25,000 हो तो House Rent होगा 30% of Basic Pay, और अगर Basic Pay 25,000 40,000 के दरमियान में हो तो House Rent होगा 40% of Basic Pay, और अगर कि Basic Pay जो है वो 40,000 से ज़्यादा हो तो House Rent होगा 50% of Basic Pay। तो हमें ये जो सारी मैंने बात अभी की, तो मैंने ये वाला जुमला इस्तेमाल किया कि अगर Basic Pay इतनी हो तो House Rent इतना होगा। फिर मैंने कहा कि अगर Basic Pay इतनी हो तो House Rent इतना होगा। तो मेरी इस जुमले से ही आपको समझ आ गई होनी है कि भाई ये जो मैंने कहा ना कि अगर ये हो तो फिर ये होगा, अगर ये हो तो फिर ये होगा, तो आपको ये पता चल गया होना है कि इफ़ की स्टेटमेंट्स तो यहाँ पे यूज़ हो रही हैं। अब हमने ये देखना है कि क्या ये कंडीशन आपस में ओवरलैप तो नहीं करती, क्योंकि अगर ये ओवरलैप ना करती हो तो फिर हम इफ़ की सिर्फ कंडीशंस को यूज़ करने की बजाय कि हम तीन इफ़ की कंडीशंस यूज़ करें, हम if-else-if की कंडीशंस को यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पहली वाली कंडीशन ये है कि लेस देन 25,000 हो अगर उसकी Basic Pay। सेकंड ये है कि 25000 से 40000 हो, और उससे अगली ये है कि 40000 से ग्रेटर हो, तो ये आपस में ओवरलैप नहीं करती। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कंडीशन जब रन होंगी तो इनमें से सिर्फ एक कंडीशन ही रन होगी, मतलब कि या तो ये कंडीशन रन होगी या ये रन होगी या ये। तो ये हो नहीं सकता कि वो ऐसी कोई पे एंटर करे जो कि किसी दो जगहों पे आ रही हो। मसलन अगर वो तीस हज़ार रुपये लिख रहा है तो वो इसी कंडीशन के अंदर आ सकते हैं ना, दूसरी तो और किसी में नहीं आएंगे। तो इसका मतलब ये होगा कि हम यूज़ कर सकते हैं इफ़ की स्टेटमेंट विद एल्स इफ़ की स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो पहली वाली कंडीशन, इसका मतलब अगर हम इफ़ से लिखें तो सेकंड को हम एल्स इफ़ से लिख सकते हैं और लास्ट को भी फिर हम एल्स इफ़ से लिख सकते हैं, और अगर और कोई कंडीशन ना हो तो लास्ट वाली को बल्कि हम सिंपल एल्स से भी लिख सकते हैं। तो चलें, अब हमने एक बेसिक सा स्ट्रक्चर तो देख लिया Code का। अब हम ये करते हैं कि हम अपने Code का एक एल्गोरिदम लिख लेते हैं जिसकी बेसिस पे हम फिर आगे Code को लिखेंगे। तो हमारे Code का एल्गोरिदम क्या होगा? हम जैसे कि पहले भी अक्सर ये बात करते हैं कि सबसे पहली चीज़ जो है वो ये होती है कि भाई हमने जैसे अभी printf और scanf के फंक्शंस को यूज़ करना है, इस वजह से हमें ना लाइब्रेरी को इंक्लूड कराना सबसे पहला काम होगा। तो हम इंक्लूड करा देंगे लाइब्रेरी, और लाइब्रेरी क्या है, S T D I O dot H की लाइब्रेरी है जिसको हमने इंक्लूड कराना है। सेकंड चीज़ ये है कि भाई जब लाइब्रेरी इंक्लूड करा रही तो Function का एंट्री पॉइंट बताना है। Function का एंट्री पॉइंट है मेन का Function, जो कि उसका एंट्री पॉइंट होगा। उसके बाद ये है कि भाई मेन के Function में एंटर होने के बाद आपने ये यूज़र से Basic Pay उसकी पूछनी है, तो आप जो है ना उसको कहीं पे स्टोर कराएंगे तो आपके पास कोई वेरिएबल होना चाहिए। तो मैं एक Basic Pay के लिए एक वेरिएबल बना लेता हूँ फ्लोट के नाम से, और उस वेरिएबल का नाम मैं Basic Pay रख देता हूँ, ठीक है। उसके बाद जो है हमने वेरिएबल भी जब बना लिया, अब हमने जो है यूज़र को कहना है कि भाई अपनी Basic Pay हमें बताए। तो वो जब Basic Pay बताने हैं, मसलन पूछना है उससे, तो कुछ ना कुछ प्रिंट कराना पड़ेगा ना, उसको पता लगे आप उससे पूछ क्या रहे हैं। तो आप एक printf की स्टेटमेंट लिखेंगे और उसके स्टेटमेंट के अंदर आप फिर यूज़र से कहेंगे कि भाई please enter your Basic Pay, या इस तरह की कोई चीज़ आप लिखेंगे, जो भी आप मैसेज लिखना चाहें यहाँ पे। तो ये एक printf की स्टेटमेंट आ जाएगी। अब यूज़र जो कुछ ना कुछ एंटर करेगा इसके बाद, अब जो भी वो एंटर करेगा वो आपने रीड करना है। तो आप रीड किस तरीके से करेंगे कि आप scanf की स्टेटमेंट यूज़ करेंगे, और scanf की स्टेटमेंट में आप बताएंगे कि भाई पहले बताएंगे टाइप क्या है, आप कहेंगे भाई ये तो फ्लोट टाइप का वेरिएबल है, और रीड किस में करना है, आप कहेंगे कि मैंने ये अपने Basic Pay जो वेरिएबल है उसके अंदर रीड करना है, उसका आप इसलिए एड्रेस बता देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इससे अब ये होगा कि आपके Basic Pay के जब यहाँ तक Code रन हो जाएगा तो Basic Pay के वेरिएबल के अंदर एक वैल्यू आके स्टोर हो जाएगी। जब ये काम आपके पास हो गया तो अब तो बड़ा आसान सा रह गया कि भाई आपका Basic Pay आ गई है, अब हमने Net Pay निकालनी है। लेकिन Net Pay निकालने के लिए हमें House Rent निकालना है, और House Rent निकालने के लिए मल्टीपल Conditional Statements थी, ठीक है। तो आपने वो Conditional Statements लिखनी है। अब वो Conditional Statements क्या हैं, ठीक है, पहले हम लिख लेते हैं Conditional Statements लिखनी है। और ये Conditional Statements क्या कंप्यूट करेंगी, ये कंप्यूट करेंगी जी House Rent को, ठीक है। तो अभी मैं पिछले वाले पेज के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो क्या था कि भाई Conditional Statements क्या होंगी। पहली Conditional स्टेटमेंट House Rent निकालने के लिए होगी कि इफ़, और इसमें लिखा होगा कि Basic Pay की जो वैल्यू है, ये इस टेबल से बड़ी आसानी से आपको नजर आ जाएगा, और वैल्यू हमने ये लिख देनी है कि लेस देन 25,000 हो, ठीक है। उसके ऊपर आपने House Rent इस इधर से निकाल लेना है कि 30% of Basic Pay, इसका मतलब है कि आप 0.3 मल्टीप्लाइड बाय Basic Pay कर देंगे, ठीक है। ये आपको बात समझ आ गई ना, point three multiplied Basic Pay कैसे है कि 30% का मतलब होता है कि 30 डिवाइडेड बाय 100 मल्टीप्लाइड बाय जो भी उसकी Basic Pay है, ठीक है। अब जो 30 डिवाइड बाय 100 जो है ये 0 0 से कट गया और 3 बाई 10 रह गया, तो 3 बाई 10 जो है वो क्या होता है पॉइंट थ्री, ठीक है ना। इधर से ये पॉइंट थ्री आ गया। इसी तरह अगली कंडीशन जो है वो होगी एल्स इफ की, और उसके अंदर हम लिखेंगे कि भाई पहले ये वाली कंडीशन आ जाएगी that it is greater than equal 25000, और फिर हम एंड एंड की कंडीशन लगाएंगे और फिर आ जाएगी कि Basic Pay is less than equal to 40000। इस केस में फिर हम ये वाली यूज़ करेंगे और House Rent इससे निकालेंगे कि वो होगा पॉइंट फोर टाइम्स जहाँ Basic Pay, ठीक है। और लास्टली हम जो है ना एक एल्स की कंडीशन लगा देंगे कि अगर पे 25000 से कम भी नहीं है और 25000 और 40000 के दरमियान भी नहीं है, तो फिर 40000 से ज़्यादा ही होनी है। अब वो जो भी वैल्यू है तो हम एल्स की कंडीशन लगा के निकाल लेंगे कि भाई in that case point five times उसकी Basic Pay जितनी भी है, ठीक है ना, उसका पॉइंट फाइव टाइम्स ले लेना है और हमारे पास आ जाएगा कि उसका House Rent क्या है। अब हमारे पास House Rent आ गया, ठीक है, इन Conditional Statements को रन करने के बाद। तो हमारा अगला स्टेप क्या होगा। अब हमारे पास जब House Rent भी आ गया तो हमने निकालनी है Net Pay। तो Net Pay के लिए हमें पता है कि फार्मूला था और उसने दिया हुआ है हमें कि भाई जो भी उसकी Basic Pay है, ठीक है, तो Basic Pay वाले वेरिएबल में हमने स्टोर कराई हुई थी वो, ठीक है, उसको हम सम करवा देंगे House Rent के साथ जो कि अभी हमने Conditional Statement से निकाला हुआ है, ठीक है, और वो वाला दोनों ऐड हो जाएंगे। तो ऐड होने के बाद हमारे पास Net Pay आ जाएगी। अब हमें इधर से एक चीज़ और पता लगी कि हमारे पास दो और वेरिएबल भी चाहिए होंगे, Net Pay का और House Rent का, ठीक है। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि जब हम वेरिएबल डिक्लेयर करा रहे हैं इधर ही हम एक Net Pay के नाम से भी वेरिएबल ऐड कर दें और जो है ना House Rent के नाम से भी वेरिएबल ऐड कर दें। तो इधर भी आपने देखें, इधर फ़ायदा भी देख लिया इस चीज़ का कि एल्गोरिदम लिखने का कितना फ़ायदा होता है कि बाद में ये चीज़ मिस हो सकती थी Code में, लेकिन अभी नहीं हुई क्योंकि हमने यहीं पे देख ली थी। अच्छा, अब ये भी हमारे पास जब आ गया कि हमारे पास वेरिएबल ही पता लग गई और हमने Net Pay भी निकाल ली, तो लास्ट हमने सिर्फ ये करना था कि वो कहता था कि भाई Net Pay को प्रिंट कराना है, तो हम printf की एक स्टेटमेंट लिखते हुए Net Pay को जो है ना यूज़र को प्रिंट करवा देंगे। अब ये चीज़, इसी चीज़ को हम देखते हुए और इसी Code के स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए हम अब सिर्फ ये करेंगे कि हम जाएंगे कंपाइलर पे और इसी चीज़ का Code लिखेंगे, ठीक है। तो बस इसी चीज़ को फॉलो करते हुए हम Code लिखेंगे तो बिल्कुल भी हमारे लिए मुश्किल नहीं होगा। तो जो एल्गोरिथम हमने लिखा है बस उसको हमने Code में ट्रांसलेट कर लेना है सी में। सबसे पहले हमने ये करना था कि हमने लाइब्रेरी इंक्लूड करानी थी। लाइब्रेरी हमने कौन सी इंक्लूड करानी थी, S T D I O dot H की, ये हमने लाइब्रेरी इंक्लूड करा ली। फिर हमने कहा था कि एंट्री पॉइंट बताना है Code का जो कि मेन का Function होगा, वो भी हमने कर लिया। नेक्स्ट उसने कहा था कि भाई जो भी वेरिएबल्स जो हैं यूज़ हो रहे हैं वो आपने डिक्लेयर करवा देने हैं। तो वेरिएबल्स हमारे पास कितने यूज़ हो रहे हैं, तो हमने तीन वेरिएबल्स बनाए थे। एक का नाम हमने रखा था Basic Pay, दूसरे का नाम हमने रखा था Net Pay और तीसरे वाले का नाम हमने रखा था House Rent, ठीक है। तो ये तीनों वेरिएबल्स हमने बना लिए। नेक्स्ट उसने कहा था कि भाई हम ना ये करेंगे कि यूज़र को एक स्टेटमेंट प्रॉम्प्ट करेंगे कि भाई हमें जो है अपनी Basic Pay बताए। तो हम उसको कहते हैं कि भाई please enter your Basic Pay। तो मैं अभी ये स्टेटमेंट लिख रहा हूँ, आप कोई और लिखना चाहें तो आप वो भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद यूज़र अपनी Basic Pay एंटर करेगा तो आपने रीड करवानी है, तो आप फ्लोटिंग पॉइंट में रीड कर रहे हैं तो scanf लिखेंगे, परसेंटेज एफ डालेंगे और आगे आप ये बताएंगे कि किस वेरिएबल में आपने रीड करना है। तो Basic Pay के वेरिएबल में आपने रीड करना था, तो ये आगे आपके पास इस स्टेटमेंट जब रन हो जाएगी तो Basic Pay के वेरिएबल में कोई ना कोई वैल्यू आ जाएगी। अब हमने ये करना है कि इस Basic Pay को यूज़ करते हुए हमने House Rent को निकालना है। तो हमने कहा था कि हम if else की कंडीशन लगाएंगे। तो पहली कंडीशन ये थी कि अगर Basic Pay जो कि है वो लेस देन 25,000 हो, ठीक है, तो लेस देन 25,000 हो अगर Basic Pay, इस केस में वो कहता था कि House Rent जो है वो 30% of Basic Pay होगा, ठीक है। तो इसलिए हम लिखेंगे कि House Rent जो है that is 0.3 times the Basic Pay, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट कंडीशन हमारे पास ये थी कि वो कहता था कि भाई अगर House Rent Basic Pay जो है वो बिटवीन हो 25,000, तो इसका मतलब है greater than equal to 25,000 and, and हम दो बार लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, लेस देन 40,000 हो, ठीक है, तो दूसरी कंडीशन साथ ही आ जाएगी कि भाई Basic Pay is less than 40,000। तो बेसिकली ये बता ये रहा है कि भाई बे-, अगर उसकी Basic Pay 25,000 से 40,000 के दरमियान हो, 25,000 इंक्लूडेड और 40,000 इंक्लूडेड नहीं है, मतलब कि 39,999 तक जो नंबर्स हैं वो इंक्लूडेड हैं। तो इस केस में जो है House Rent वो उसका हो जाएगा 0.4 टाइम्स द Basic Pay, मतलब कि 40% of the Basic Pay, ठीक है। और लास्ट हमारे पास कंडीशन ये थी कि अगर वो ग्रेटर देन हो 40,000, इस केस में हमने कहा सिर्फ एल्स भी यूज़ करें तो तब भी वो चल जाएगा, ठीक है ना। तो इस केस में House Rent हमारे पास आ जाएगा जो कि, अच्छा ऊपर वाले में कंडीशन में थोड़ी सी गलती करके उसमें less than equal to 40,000 है, जैसा कि आप सवाल में देख भी सकते हैं। लास्ट वाले में है कि अगर 40,000 से ज़्यादा हो, ठीक है ना, तो अगर वो 40,000 ज़्यादा हो in that case 50% of Basic Pay उसका House Rent होगा। ये हो गया हमारे पास। तो हमारे पास अब House Rent निकल आया डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशंस, ठीक है। अब जो भी उसका House Rent निकला है इससे अब हमने ये निकालना है कि उसकी Net Pay क्या होगी। तो Net Pay हमें पता है कि वो थी Basic Pay और उसको आपने ऐड कर लेना था House Rent के अंदर, तो आपके पास निकल आई थी Net Pay, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गई Net Pay। तो हमने बस अब प्रिंट करवा देना है कि Net Pay कितनी है उसकी। तो Net Pay हम लिखेंगे, आगे हम परसेंटेज एफ लिख देते हैं और जिस वेरिएबल को हमने प्रिंट करवाना है उसका नाम वो है जी Net Pay। तो इस तरीके से हम जो है ना बड़े सिंपल सा हमने करके वो निकाल लिया कि भाई जो भी यूज़र है उसकी Net Pay कितनी है। अब हम देखते हैं कि ये Code एग्जीक्यूट किस तरीके से हो रहा है स्टेप बाय स्टेप, और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस Code के अंदर हमने क्या-क्या चीज़ें सीखी हैं। तो सबसे पहले जो है ना इस लाइन के ऊपर Code जब आएगा तो वो लाइब्रेरी इंक्लूड कराएगा S T D I O dot H की, जो कि है स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट की लाइब्रेरी। इसको इंक्लूड कराने का फ़ायदा ये है कि हम printf और scanf की स्टेटमेंट्स को आगे Code में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि मेन के Function में हम चले जाएंगे और मेन के Function में जाते सार वो देखेगा सबसे पहले कि कुछ वेरिएबल्स डिक्लेयर हुए हुए हैं। तो फ्लोटिंग पॉइंट टाइप के वेरिएबल्स हैं जो कि हैं Basic Pay, Net Pay और House Rent, ठीक है। ये तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर कर देगा वो और इनको मेमोरी में कोई जगह असाइन कर देगा।
उसके बाद अगली स्टेटमेंट में जाएगा और लिखा हुआ है print F please enter your basic pay. इस स्टेटमेंट के रन होने पे ये होगा कि printf के अंदर जो भी स्ट्रिंग लिखी है वो यूज़र के पास ये डिस्प्ले होके आ जाएगी और यूज़र के पास लिखा आ जाएगा कि please enter your basic pay. जब यूज़र के पास ये लिखा हुआ आ गया तो इसके बाद यूज़र कोई ना कोई नंबर एंटर करेगा। सपोज उसने 10,000 एंटर किया है तो वो जो भी चीज़ एंटर करेगा वो इस scanf की स्टेटमेंट इस Basic Pay के वेरिएबल में वो वैल्यू लिखवा देगी। जब ये वैल्यू हमारे पास Basic Pay के वेरिएबल में आ गई, इसके बाद Conditional Statement शुरू हो जाएंगी और वो पहली वाली Conditional Statement के ऊपर आएगा और चेक करेगा कि क्या Basic Pay 25,000 से कम की है। तो अगर ये Conditional Statement ट्रू हो जाए तो फिर वो House Rent को इस तरीके से कंप्यूट करेगा कि House Rent 0.3 times the Basic Pay है। 0.3 टाइम्स द Basic Pay का मतलब ये है कि वो ये कह रहा है कि 30% ऑफ द Basic Pay है, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होती तो वो अगली कंडीशन पे जाएगा और वो चेक करेगा क्या Basic Pay greater than equal to 25,000 है और क्या वो Basic Pay less than equal to 40,000 है। क्या दोनों कंडीशन अगर ट्रू हैं तो फिर एल्स इफ रन होगा, और ये दोनों कंडीशन तभी ट्रू होंगी कि अगर Basic Pay 25,000 से 40,000 के दरमियान में हो, ठीक है। तो ऐसा कोई नंबर अगर आ गया, ये दोनों कंडीशन ट्रू हो जाएंगी और इसके बाद ये स्टेटमेंट रन हो जाएगी जो कि कह रहे कि House Rent 40% of the Basic Pay होगा, ठीक है। अगर ये भी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो फिर लास्ट कंडीशन हमारे पास यही रह जाएगी कि भाई अगर ये भी ट्रू नहीं हुई पहले वाली कि भाई 25,000 से कम है और ये भी ट्रू नहीं हुई दूसरे वाली कि 25 से 40,000 के दरमियान है, तो इसका मतलब यही हुआ कि वो 40,000 से ज़्यादा है उसकी पे। इन दैट केस ये वाली कंडीशन रन हो जाएगी जो कहेगा कि House Rent जो है वो 0.5 टाइम्स द Basic Pay, जो कि ये बता रहा है कि वो 50% ऑफ द Basic Pay होगा, ठीक है। जब हमने ये चीज़ भी कंप्यूट कर ली तो इसके बाद हम आ जाएंगे और लास्टली हम ये बता देंगे कि Net Pay जो है वो क्या है, वो Basic Pay जितनी भी थी प्लस जो House Rent हमने कंप्यूट किया है उससे हमने Net Pay निकाल लेंगे और फिर हम यूज़र के पास प्रिंट करवा देंगे कि उसकी जो Net Pay है उसमें Net Pay लिखा आएगा और स्पेस आ जाएगी और स्पेस के बाद जो भी वेरिएबल यहाँ लिखा है उसकी वैल्यू परसेंटेज एफ की जगह पे आ जाएगी, तो उसकी जो बेसिकली Net Pay है वो कंप्यूट होके आ जाएगी। एक बार हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं, उसके बाद मैं आपको इस चीज़, इस प्रोग्राम के अंदर बताऊंगा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इस प्रोग्राम में हमने नई सीखी हैं या आपने नई नोट करनी थी, और वो सारी की सारी मैं आपको बताऊंगा। तो पहले हम इसको एक दफ़ा रन कर लें। तो हम इसको रन करते हैं और देखते हैं कि भाई क्या रिजल्ट आता है। तो पहले मैं उसकी कोई Basic Pay डाल देता हूँ, सपोज कि Basic Pay 15,000 है तो उसकी Net Pay वो निकाल रहे हैं 19,500। तो अब आप इसको अपने कैलकुलेटर्स पे भी वेरीफाई कर सकते हैं। वो ऐसे कि आप इसकी 30% निकालें 15,000 का, तो इसका 10% अगर आप ज़बानी भी देखें तो इसका 10% होगा तकरीबन 1,500, ठीक है। तो इसका 1,500 जो है वो अगर 10% है तो इसका 30% जो है वो दैट इज़ 4,500 और 4,500 प्लस 15,000 इज़ 19,500। तो इसका मतलब है कि जो रिजल्ट आ रहा है वो ठीक आ रहा है। ये तो ये वाली कंडीशन हमारी चेक हो गई। अब हम करते हैं ऐसी कोई पे जो मैं डालता हूँ जो कि 25,000 और 40,000 के दरमियान में है, ठीक है। तो मैं पे डाल देता हूँ 30,000 की। इन दैट केस अब ये कह रहे हैं कि भाई 40,000 जो है ना Net Pay होगी। अब वो उसने कैसे निकाली, इसने कहा होगा कि 40% ऑफ द Basic Pay आनी चाहिए थी। अभी इस तरीके से देखें कि 30,000 अगर उसकी पे है तो 10% इसका क्या है 3,000, तो 40% इसका क्या होगा 12,000, ठीक है। तो Net Pay क्या बन गई कि भाई 30,000 प्लस 12,000 जो कि आ गया 42,000। तो ये भी बिल्कुल ठीक रन हुआ है।
लास्टली हम लास्ट वाली कंडीशन को चेक कर लेते हैं कि अगर उसकी पे 40,000 से ज़्यादा है तो सपोज उसकी पे जो है वो 50,000 है, ठीक है, तो इन दैट केस वो कह रहा है कि अभी Net Pay होगी 75,000। क्या ये ठीक आ रहा है? तो अभी इसको चेक कर लें कि भाई Basic Pay है उसकी 50,000, तो इसका मतलब है कि एल्स वाली कंडीशन में हम चले गए जहाँ पे वो कहता है कि 50% ऑफ द Basic Pay उसका रेंट है। तो रेंट इसका कितना बना, 50% अगर इसका निकालें तो 50,000 का 50% इज़ 25,000, तो इसकी Net Pay हुई 25,000 प्लस 50,000 दैट इज़ 75,000। तो इसकी Net Pay देखें आप लिखी भी आ रही है जो 75,000 है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये चेक कर लिया कि हमारी कंडीशन सारी की सारी वो ट्रू हैं और वो चल रही हैं, सही है। कौन सी मतलब कि ठीक है, जो सी भी ट्रू होती है, जो हम चाह रहे हैं जिसको ट्रू होना वही ट्रू होती है और वही सही चल रही है, ठीक है। अब लास्ट में आपको ये बताता हूँ कि कुछ चीज़ें इस Code में सीखने वाली थी या अभी हम सीखते भी हैं। वो ये सबसे पहले देखें कि if else की जब स्टेटमेंट्स रन हो रही हैं तो ये ब्रैकेट्स लगी हुई हैं। हमने ये कहा था कि भाई जब भी हम if else का Code लिखें तो ये ब्रैकेट्स लगाने का मकसद ये होता है कि अगर इफ़ या एल्स की स्टेटमेंट के अंदर मल्टीपल स्टेटमेंट्स हों तो वो हम कंपाइलर को ये बता सकें ये सारी उस इफ़ के अंदर आ रही हैं या सारी उस एल्स इफ़ के अंदर आ रही हैं। अगर एक ही स्टेटमेंट हो आपके पास, जैसे अभी हमारे पास एक ही है, तो एक ही स्टेटमेंट हम बस इफ़ के बाद जब लिखेंगे तो कंपाइलर खुद ही ये समझ जाता है कि ये वाली स्टेटमेंट उस इफ़ के अंदर है या उस एल्स के अंदर है। तो हम इसको सारे को स्किप करते हुए अपने Code को छोटा कर सकते हैं कि भाई ये सिर्फ उसके अंदर एक ही स्टेटमेंट लिखी आ रही हो, तो इस केस में हम ब्रैकेट्स को स्किप भी कर सकते हैं और तब भी रिजल्ट सेम ही आएगा। एक चीज़ ये होगी। दूसरी चीज़ आप ये देख रहे हैं कि हमने इधर ये पॉइंट थ्री लिखा या पॉइंट फोर लिखा या पॉइंट फाइव लिखा, ये सिग्निफाई करने के लिए कि 30% ऑफ द Basic Pay है या 40% ऑफ द Basic Pay है। अगर मैं इसकी जगह पे कुछ इस तरीके से लिख दूं कि 30% का मतलब बेसिकली होता है कि 30 डिवाइड बाय 100, तो क्या ये Code अभी भी ठीक रन होगा? तो मैं आपको थोड़ा सा स्पॉइलर पहले ही दे दूं कि अगर मैं इसको भी रन करूं तो ये ठीक रन नहीं होगा। तो अभी मैं आपको इसको प्रूफ भी करके दिखाता हूं कि मैं भी रन करता हूं इसको और मैं इसको जो है ना Basic Pay एंटर करता हूँ 10,000 की, तो 10,000 का मतलब है कि इसके 30% House Rent होने के साथ इसको 13,000 आना चाहिए। तो इसकी Net Pay देखें 13,000 नहीं बल्कि 10,000 ही आ रही है। इसकी वजह ये है कि जब आप इस तरीके से दो नंबर्स को डिवाइड करते हैं तो कंपाइलर ये समझता है कि आप ये कह रहे हैं कि मैं एक इंटीजर को एक इंटीजर के साथ डिवाइड कर रहा हूँ, तो वो करता है कि 30 डिवाइड बाय 100 एक इंटीजर वैल्यू निकलनी चाहिए। अब इंटीजर तो निकल रहा है, यहाँ पे जो असल जो वैल्यू बन रही है वो तो पॉइंट थ्री है, लेकिन उसको वो इंटीजर में कन्वर्ट कर देता है क्योंकि कह रहा है कि इंटीजर इंटीजर से डिवाइड हो रहा है, तो एंड रिजल्ट भी इंटीजर क्या होगा, जीरो। तो इसको आपने को ये किसी तरीके से इसको बताना है कि भाई मैं फ्लोटिंग पॉइंट डिवाइड कर रहा हूँ तो रिजल्ट फ्लोटिंग पॉइंट रखना है, ठीक है ना। तो अब अगर आपने फ्लोटिंग पॉइंट रखना है ना तो आपको किसी एक वैल्यू को पॉइंट ज़ीरो करना पड़ेगा, तब ये समझ जाता है कि आप कह रहे हैं कि फ्लोटिंग पॉइंट से डिवाइड मैं कर रहा हूँ और इसका रिजल्ट भी फ्लोटिंग पॉइंट आना चाहिए, मतलब कि पॉइंट थ्री आना चाहिए, पॉइंट फोर आना चाहिए, जो भी आप चाह रहे हैं, फिर अब ठीक चलेगा। अब हम इसको रन करें तो अब इसका रिजल्ट ठीक होगा। तो मैं इसको दोबारा रन करता हूँ और अब मैं लिखता हूँ वही 10,000, तो अब आप इसकी Net Pay देखें 13,000 आ रही है जो कि सही वैल्यू है। तो एक चीज़ हमने ये सीखी कि भाई if else की जब स्टेटमेंट लिखें तो कब ब्रैकेट्स लगानी है, कब ब्रैकेट्स नहीं लगानी। दूसरी चीज़ हमने ये सीखी अगर इस तरह की आप कभी डिवीजन कर रहे हो तो ये पॉइंट ज़ीरो लगाना कितना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बगैर गलत Results आ रहे थे हमारे पास।
ठीक है, और तीसरी चीज़ हमने ये भी देखी कि भाई एल्गोरिदम की इंपॉर्टेंस क्या है, कि एल्गोरिदम अगर हम शुरू में ही लिख लें बाय हैंड तो कितना आसान हो जाता है हमारे लिए Code को लिखना। ठीक है, कि जैसे आपने अभी ये चीज़ देखी भी। और लास्टली कि हमने देखा कि भाई जब जहाँ पे भी कॉमा लगा के कोई कंडीशन लिखी हो या एंड लिखा हो तो उसको हम Code में किस तरीके से ट्रांसलेट करते हैं कि इस तरीके से हम एक पहली वाली कंडीशन अपनी लिख लेते हैं, उसके बाद हम एंड का ऑपरेटर लगाते हैं जो कोई दो दफ़ा एंड का साइन है, और उसके बाद जो है दूसरी वाली कंडीशन लगाते हैं। फिर ये होता है कि भाई जब भी दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तब ये कंडीशन जो है वो ट्रू होगी। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो इसमें कि हमने Conditional Statements के ऊपर लास्ट एग्जांपल देख ली है। इस तरह की मल्टीपल एग्जांपल्स की और भी वीडियोस हैं जो कि आप देख के अपनी Conditional Statements की अंडरस्टैंडिंग को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। अब से अगली वीडियो के अंदर जो है ना हम लूप्स के ऊपर चले जाएंगे, जिसमें कि हम ये देखेंगे कि अगर कोई भी चीज़ हमने रिपीटेडली करनी हो या कोई चीज़ ऐसी है कि जो कि लूप की मदद से हो सके, मतलब कि रिपीटेड एक्शन है कि एक चीज़ होगा उसके बाद फिर एक चीज़ दोबारा होगी, उसके बाद फिर एक चीज़ दोबारा होगी, और उसमें कोई चीज़ ऐसी है जो कि बार बार रिपीट हो रही है, तो उनको हम लूप्स की मदद से कैसे कर सकते हैं। तो ये चीज़ हम अगले चैप्टर के अंदर देखेंगे, जिसके अंदर for loops, while loops, do while loops और इस तरह की मल्टीपल चीज़ें आ जाएंगी।